मद्यप्रदेश विदानसवाच चुनाओ 2023 के लिए बीजेपी में बिना किसी को मुखमंतरी का चेहरा बनाए चुनाओ मैदान में कूच चुकी है चुनाओ में बहुमत मिलने पर अगला मुखमंतरी कौन होगा इस पर बीजेपी खामूश है नमस्कार मैं हूँ देवेश यादव और आप देख रहे हैं टीवी ने मुखमंतरी होंगे या नहीं इसको लेकर प्रदेश में अटकलों का बाजार गर्म है वहीं शिवरास सिंग ने डेडोरी में आयोजेते कारिकरम में मंच से ही प्रदेश में बीजेपी सरकार बनने पर मुखमंतरी के पत के लिए अपनी दाविदारी पेश कर दी है मुखमंद्री शिवराज सिंग चौहान ने शुक्रवार को अपनी दावेदारी पेश करते हुए जनता से पूछा कि वह उन्हें एक बार फिर मुखमंद्री देखना चाहते हैं या नहीं डिडोरी में एक कारिक्रम को संभोधित करते हुए उन्होंने पूछा कि मामा को दोबार मुखमंद्री बनना चाहिए या नहीं और क्या भाजपा की सरकार बननी चाहिए या नहीं सुनिए सिवराज सिंग चौहान ने मंच से क्या बोला कि इस तो यह सरकार आगे चलनी चाहिए कि नहीं मामा को मुखमंंद्री बनना चाहिए कि गुरतलब है कि मंद्रदेश बीजेपी ने जिस तरह से विदासवा चुनाव लड़ने के लिए छे केंद्रिय मंत्रियों और सांसदों को चुनाव में उतार दिया है जिसके बाद से शिवराज सिंग के भविश्य को लेकर कई तरह की अठकले लगने लगी है इसे उस बक्त और हवा मिल गई जब उन्होंने एक साभा में भाव को पील करते हुए कह दिया चला गया तो बहुत यादाऊंगा सुनी शिवराज सिंग का ये बयान हाला कि अब शिवराज ने साफ संके दिये हैं कि ओह मद्ध विदेश में फिर विदान सभा का चुनाओ लड़ेंगे और पार्टी को जीत मिली तो मुखमंत्री भी बनेंगे दो दिन पहले उन्होंने चुनाओ लड़ने पर बनी सस्पेंस को खत्म करते हुए विदुनी में वोटर से पूछा कि उन्हें दो बारा चुनाओ लड़ना चाहिए या नहीं जन्नता से हां मैं आवाज आने के बाद उन्होंने कहा मैं वोटर्स का सम्मान करूँगा और चुनाओ लड़ूँगा सुनी शिवरा सिंग चौहान का ये बयान सियम शिवराज का ये बयान उस से में आया है जब उज्जेन में दो दिन पहले दिये उनके भाषण का एक अंश भी बाइरल हो रहा है मुखमंद्रि शिवरा सिंग चौहान ने राजनीती की रहा को रप्टेली बताते हुए कहा कि इसमें कदम कदम पर फिसलने का खत्रा रहता है दरसल उन्होंने संतों से अच्छे मार्ग पर चलते रहने का आशिरवाद मांगते हुए ये बात कही और उन्ही के किरपास है मैं सरकार नी चलाता ले परिवार चलाता हूं अपना परिवार जो आप बैठे आप सबको भी प्रणाम माहाकाल महराज के चड़ों प्रणाम तंतों की किरपास सदयब बनी रहे बिन सतसंग बिवेक ना होई आपके संग के बिवेक होई नहीं सकता आप हमें तही रास्ते पर चलाने का मार्ग जरसन करते रहें कियोंकि राई निती की राहें बड़ी रप्टिली होती है कदम कदम पर फिसलने का खतरा होता है कई बार खुदा ही फिसल जाते हैं कई बार चक्कर में डालने बाले भी कई आ जाते हैं तो रस्ता ना भटकें ये सद मार्ग पर चलने की कृपा और आशिरवादा आपकी बनी रहे बीजेपी करीब दो दशक से मध्यविदेश की सत्ता पर काविज है और एक वार फिर प्रदेश में बहुमत के साथ सरकार बनाने के लिए पूरा दमखम भी लगा रही है शिवरा सिंग चोहान पांच वी वार मध्यविदेश के मुख्मंतरी के रूप में शपत लेना चाते हैं हाला कि पार्टी ने मुखमंतरी पत पर उनकी दाविदारी का एलान नहीं किया है भाजबाब तक 89 उम्मीदवारों के नाम का एलान कर चुकी है वही शिवरा सिंग को भरोसा है कि BJP आने वाली अगली लिष्ट में उनकी नाम का एलान कर सकती है हला कि राजनीती में निश्चित कुछ नहीं होता लेकिन जिस तरह से शिवरा सिंग को पार्टी पर भरोसा है क्या पार्टी उनके भरोस से को कायम रख सकेगी इसका अभी सभी को इंतिजार है